जय हिंद friends friends Bihar police fireman तेईस सौ अस्सी पोस्ट के जितने भी कैंडिडेट हैं उन सबके लिए बहुत बड़ा अपडेट लेके आ गया हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स बहुत सारे कैंडिडेट का पुलिस वेरिफिकेशन हो चुका है और बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लास्ट में हुआ था, उनका अभी तक पुलिस वेरिफिकेशन नहीं हुआ है, तो उन्हें क्या करना चाहिए और आपका medical कब तक लिया जाएगा, joining कब तक कराया जाएगा, इन सारे सवालों का हम इस वीडियो में जवाब देने वाले हैं। फ्रेंड्स अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि bihar police fireman से रिलेटेड हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात कर लेते हैं सबसे पहले कि जिन भी अभ्यर्थियों का पुलिस वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो उन्हें क्या करना चाहिए। जैसे कि फ्रेंड्स मैंने पिछले वीडियो में आप सबको बताया था, दिखाया था कि फ्रेंड्स मैंने अपना पुलिस वेरिफिकेशन जो है वो 24 जनवरी को ही करा लिया है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मैंने 24 जनवरी को ही अपना पुलिस वेरिफिकेशन कराया था और कॉल आया था थाना से हमें, तो उसका रिकॉर्डिंग भी मैंने सुनाया था और क्या-क्या डॉक्यूमेंट हमें थाना में लगा था उसके रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बना दिया था। अब अभी तक आपने अगर नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है या वीडियो के एंड में आपको मिल जाएगा, वहाँ से भी आप जाके देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं जिन भी अभ्यर्थियों को अभी तक कॉल नहीं आया है तो उन्हें क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स बेसिकली यहाँ पे आपको घबराने की बात नहीं है। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं ये बिहार अग्निशमन कार्यालय के द्वारा लिखा गया हर एक डिस्ट्रिक्ट को जो एसपी कार्यालय को लिखा गया है और इसमें बताया गया कि जितने भी नए हमारे पास 2380 कैंडिडेट हैं उन सब का डॉक्यूमेंट मैं भेज रहा हूँ, उन सभी का पुलिस वेरिफिकेशन करा के जल्द से जल्द जो है हमें यहाँ पे भेजने की कृपा करें। वैसे ये नोटिस से आप लोगों को कोई भी लेना देना नहीं है, ये विभागीय नोटिस है। बात चलिए जिन भी अभ्यर्थियों का अभी तक पुलिस वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो वो अभ्यर्थी जो है जाके एक बार एसपी कार्यालय से संपर्क कर लें, क्योंकि उसका डॉक्यूमेंट जो है वहाँ पे आ गया होगा, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे थाने हैं जो कि जल्दी कॉल नहीं करता है आपको, तो आप जाके एक बार एसपी कार्यालय से अवश्य संपर्क कर लें। उसके बाद जो है आपका डॉक्यूमेंट जो है वो एसपी कार्यालय पहुँच गया होगा, आप अपना सही तरीके से जो है अपना डॉक्यूमेंट करा लें, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है, ठीक है। आप ये जैसे कि देख सकते हैं वहाँ से जो है सरपंच या फिर जो है आपके मुखिया जो है वहाँ से उन पे एक लेटर पैड बना के आप अपना आचरण प्रमाण पत्र यहाँ पे वो सारा चीज़ दर्शा देंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे दर्शाया था सारा चीज़, ठीक है। तो ये सारा चीज़ लेके जाके आप वहाँ पे जमा कर देंगे, जो आपके जो थाना है नज़दीकी थाना जहाँ से आपको कॉल किया जाएगा वहाँ से वहाँ पे जाके आप जमा कर देंगे और कोई भी प्रॉब्लम नहीं ज़्यादा होने वाला है, आराम से जमा कर देंगे। है आप लोगों का अंतिम प्रोसेस पे है। बहुत सारे कैंडिडेट को जो है यहाँ पे हो चुका है जो है पुलिस वेरिफिकेशन, बहुत सारे अभ्यर्थियों का नहीं हुआ है, तो अवश्य जल्द से जल्द अपना पुलिस वेरिफिकेशन करा लें। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि इतना टाइम क्यों लिया जा रहा है joining कराने में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं आप सबका जो है यहाँ पे पुलिस वेरिफिकेशन से पहले जो आप सबका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहा था, इसकी सारी प्रक्रिया जो है यहाँ पे देख सकते हैं 20 दिसंबर से जो है 20 जनवरी के बीच में जो यहाँ पे डेट रखा गया था और रोल वाइज जो यहाँ पे सबको बुलाया जा रहा था डेट वाइज। तो ये एक महीने तक ये आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चला था और एक महीने जो है यहाँ पे आपका ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद जो है पुलिस वेरिफिकेशन भी चल रहा है। तो ये बहुत लंबा डिले प्रोसेस हो जाता है। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि देखिए फ्रेंड्स, आपका यहाँ पे जो है मेरिट निकलने के बाद, ठीक है, मेरिट निकलने के जो बाद है कम से कम ढाई से तीन महीने का वो टाइम लग ही जाता है, ठीक है, ढाई से तीन महीने का टाइम लग जाता है आपका joining कराने में। तो अभी तक आप जो है आपका लगभग दो महीने हो चुका है मेरिट निकलने के बाद। अभी आपको कम से कम जो है यहाँ पे ये मंथ जो है यानी कि अगर बात करें तो आपको जो है यहाँ पे फरवरी मंथ तक वेट करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे कि मुझे जानकारी मिल रहा है कि आपका विभागीय प्रक्रिया जो है चल रहा है। जैसे कि यहाँ पे टेंथ या फिर मैट्रिक का जो है सारा सर्टिफिकेट जो है वो अभी यहाँ पे एक टीम गठन किया गया है, जिसमें कि आपका सारा चेक किया जा रहा है कि आपका जो है आपने जो डॉक्यूमेंट दिया वो सही है या नहीं है, मैच करता है या बोर्ड से या नहीं है, ठीक है। तो ये सारा अभी जो है प्रक्रिया चल रहा है और इसकी को समाप्त होते ही जो है आपका medical या फिर joining को लेकर, जिला अलॉटमेंट को लेकर जो है नोटिस देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी जो है आपको यहाँ पे सबसे जो है वो पुलिस वेरिफिकेशन अहम है, आप पुलिस वेरिफिकेशन कराइए। उसके बाद जो है आपका यहाँ पे इस मंथ तक आपको वेट करना पड़ जाएगा। उसके बाद मार्च तक जो है आपको joining या फिर जो है medical सारा प्रोसेस देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये बेसिकली आपको बताना था कि अभी आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ सकता है, उसके बाद ही जो है आपको यहाँ पे जैसे कि अभी विभाग प्रक्रिया सारा चल रहा है, ये सारा समाप्त होने के बाद ही आपका medical या फिर joining को लेकर कोई नया update देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये आ, तो फ्रेंड्स घबराने की बात नहीं है, ये सारा प्रोसेस होने के बाद ही आपका medical और joining लिया जाएगा। तो इसके इसके रिगार्डिंग कोई भी नोटिफिकेशन जारी किया जाता है तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता दूंगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि bihar police fireman से रिलेटेड हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।